Hello students, how are you all? I hope that all of you are good. So today we are going to read a poem of your unit 9, Don't Tell. Are there some things that grown ups don't let you do? Read about what this child feels. अच्छा बच्चों, एक बात बताओ, क्या ऐसी कोई चीज़ है जो बड़े लोग जो हैं वो आपको करने नहीं देते? आप कभी भी वो काम करने जाते हैं तो वो आपको कहते हैं नहीं अभी तो आप बच्चे हो, अभी आप ये नहीं कर सकते, अभी आप वो नहीं कर सकते। तो आई थिंक ये सबके साथ होता होगा, है ना? आपका कुछ करने का मन करे और बड़े आपको जो है रोक देते हैं ये कहकर कि अभी आप बच्चे हैं। तो इस पोयम के अंदर भी एक बच्चा है, छोटा बच्चा, जिसको जो है जो बड़े लोग हैं वो कुछ ना कुछ काम करने से रोकते रहते हैं। तो फिर इसी बारे में उस बच्चे की फीलिंग्स क्या हैं वो हम इस पोयम में पढ़ेंगे। So let's start. Don't tell. There are lots of things they won't let me do. I am not big enough yet, they say. There are lots of things यानी कि ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं। लॉट्स यानी सो मेनी, बहुत सारी चीज़ें हैं। They won't let me do, वो मुझे करने नहीं देते। बच्चों यहाँ पे वोंट का मतलब होता है विल नॉट, यानी वोंट जो है शॉर्ट फॉर्म है विल नॉट के लिए। They won't let me do, let यानी करने देना। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं वे मुझे करने नहीं देते। तो वे कौन है? वे हैं बड़े लोग, यानी उसके पेरेंट्स, ठीक है, या उससे जो बड़े जो भी हैं, उसका बड़ा भाई हुआ, बड़ी बहन हुई, या फिर उसके जो है दादा दादी हुए, या फैमिली में कोई भी बड़ा हुआ, तो उसको वो दे कह रहा है। I am not big enough yet, मैं अभी तक बड़ा नहीं हुआ हूँ। I am, यहाँ पे आपको दिख रहा है I am, तो ये जो लिखा हुआ है आई, फिर एक अपोस्ट्रफी लगा हुआ है, इसको हम बोलते हैं अपोस्ट्रफी, ठीक है, जो ऊपर की तरफ ये कॉमे जैसा लग जाता है और फिर आगे लिखा है एम। तो जहाँ पर भी ये अपोस्ट्रफी लगा होता है ना, तो ये जो है शॉर्ट फॉर्म्स बनाने के लिए यूज़ होता है। तो इसकी जो फुल फॉर्म हो जाएगी वो हो जाएगी I am. I am not big enough yet, तो मैं अभी तक, येट यानी अभी तक बड़ा नहीं हुआ हूँ, बिग एनफ यानी उतना बड़ा जितना होना चाहिए नहीं हुआ हूँ। दे से, वो कहते हैं। तो अगेन वो कौन? बड़े लोग कहते हैं कि मैं अभी तक उतना बड़ा नहीं हुआ हूँ कि मैं ये काम कर सकूँ, जो भी काम वो करना चाहता है उसके लिए वो बोल रहा है।
So I patiently wait till I am all grown up and I'll show them all one day. So I patiently wait, तो मैं जो है पेशेंटली यानी धैर्य से, ठीक है, वेट करता हूँ, इंतज़ार करता हूँ। वेट करना यानी इंतज़ार करना। Till I am all grown up, जब तक, टिल को हम क्या बोलते हैं, जब तक मैं बड़ा नहीं हो जाता। ग्रोन अप यानी बड़ा हो जाना, ठीक है। And I will show them all, और मैं उन सबको दिखा दूँगा। शो देम यानी दिखाना, और मैं उन सबको दिखा दूँगा वन डे, एक दिन। क्या दिखा दूँगा? I could show them now if they gave me the chance, there are things I could do if I tried. तो जब मैं बड़ा हो जाऊँगा एक दिन मैं उन सबको दिखा दूँगा कि if they gave me the chance, अगर उन्होंने मुझे मौका दिया होता, चांस यानी मौका, there are things I could do if I tried, तो अगर मैं ट्राई करता, ठीक है, अगर मैं कोशिश करता, ट्राई यानी कोशिश करना, तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो मैं कर सकता था और आपने मुझे नहीं करने दी। But nobody knows, nobody knows that I am really a giant inside. लेकिन कोई भी, नोबडी यानी कोई भी नहीं, nobody knows, nobody knows that I am really a giant, लेकिन किसी को नहीं पता कि मैं अंदर से, इनसाइड यानी अंदर से जो है बहुत बड़ा हूँ। जाइंट का मतलब होता है बहुत बहुत बड़ा, ठीक है, क्योंकि ये बच्चा तो अभी बहुत छोटा है, तो वो ये सोचता, आपको ये पिक्चर में दिखाई दे रहा है ना, ये बच्चा सोच रहा है कि मैं तो बहुत बड़ा हूँ। तो ये कहता है कि किसी को नहीं पता कि अंदर से जो है मैं बहुत बड़ा हूँ, यानी कि अगर मैं ट्राई करूँ तो मैं सब काम कर सकता हूँ, मैं इन कामों के लिए छोटा अभी नहीं हूँ, क्योंकि मेरा जो दिमाग है, ठीक है, मेरी जो मेहनत करने की क्षमता है, मैं अंदर से उस हिसाब से बहुत बड़ा हूँ, मैं ये सब कुछ कर सकता हूँ और एक दिन मैं सबको दिखा दूँगा कि जिस भी काम के लिए आप मुझे रोकते हो, जो काम आप मुझे करने के लिए मना करते हो, मैं वो सब आसानी से कर सकता हूँ, मैं इतना बड़ा हूँ। तो बच्चों ये थी पोयम। तो इस पोयम के अंदर हमने जो है कुछ शॉर्ट फॉर्म्स देखी, जैसे एक शॉर्ट फॉर्म हमने देखी ये जो कि विल नॉट के लिए यूज़ करी गई थी। विल नॉट के लिए जो शॉर्ट फॉर्म होती है वो होती है won't, W O N apostrophe and then T, okay. फिर ऐसे ही I am के लिए हमने जो शॉर्ट फॉर्म यूज़ करी वो थी आई अपोस्ट्रफी M. ठीक है बच्चों, तो ये थी कुछ शॉर्ट फॉर्म्स जो हमने इस चैप्टर में देखी। ऐसे ही बहुत सारी शॉर्ट फॉर्म्स होती हैं, तो आप उन शॉर्ट फॉर्म्स को पता करने की कोशिश करो कि आपने कहीं और तो नहीं पढ़ी हैं ऐसी ही शॉर्ट फॉर्म्स। ठीक है, तो चलिए अब इसके हम कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स देख लेते हैं। पहला है लॉट्स। लॉट्स का मतलब very large amount, so many, यानी बहुत सारी। तो बच्चे ने क्या बोला था, there are lots of things that I can do, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं कर सकता हूँ। अगला है लेट। लेट का मतलब होता है अलाउ। अलाउ यानी करने देना। उस बच्चों के कोई भी अलाउ नहीं कर रहा था ना कुछ करने के लिए, they won't let me do, मुझे वो करने नहीं देंगे, अलाउ नहीं करेंगे। ठीक है, तो लेट का मतलब अलाउ करना। थर्ड is enough. Enough का मतलब होता है सफिशिएंट। हिंदी में हम उसको पर्याप्त बोलते हैं कि मेरे पास, अगर जैसे मैं खाने की बात करूँ, मेरे पास एनफ फूड है कि मेरा पेट भर जाए, मेरे पास पर्याप्त खाना है कि मेरा पेट भर जाए, है ना। इस तरीके से एनफ का मतलब होता है सफिशिएंट। येट, येट का मतलब होता है अप अनटिल, यानी अभी तक। ठीक है, patiently in a way that shows tolerance of delays. ठीक है, पेशेंट का मतलब होता है धैर्य रखना, यानी अगर हम कोई काम कर रहे हैं और वो नहीं हो रहा है, वो बार-बार आगे टलता जा रहा है, तो हम उसके लिए पेशेंटली यानी धैर्यपूर्वक उसके लिए वेट करते हैं उसके होने का कि चलो कभी तो होगा, होगा, होगा। ठीक है, तो बच्चों हमारे अंदर पेशेंस होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, कोई भी काम हमें जो है बहुत जल्दबाजी में नहीं कर देना चाहिए। ठीक, अगर कोई काम नहीं हो रहा तो हमें जल्दी से चिड़चिड़ा भी नहीं हो जाना चाहिए कि ये क्यों नहीं हो रहा। हमें अपने अंदर हमेशा पेशेंस यानी धैर्य बनाए रखना चाहिए। नेक्स्ट है टिल। टिल का मतलब होता है अप टू when, यानी जब तक। ठीक है, चांस, चांस का मतलब होता है अपॉर्चुनिटी यानी मौका। नोबडी, नोबडी का मतलब कोई भी नहीं। ठीक है, no one. Next is really. Really का मतलब एक्चुअल में, असलियत में, वास्तव में। जाइंट, जाइंट मतलब वेरी बिग, ह्यूज, बहुत बड़ा, बहुत बहुत बड़ा, उसको हम बोलते हैं जाइंट। तो ये थे हमारे कुछ डिफ़िकल्ट वर्ड्स जो हमने चैप्टर से पढ़े। तो I hope आपको ये पोएम जो है अच्छे से समझ आ गई होगी। Okay, bye.